हेलो दोस्तों, टैपिट कैसे सेटिंग करते हैं, टैपिट सेटिंग करने में क्या क्या प्रोसेस करना पड़ता है, टैपिट सेटिंग करने का दो बेस्ट तरीका मैं आपको बताऊंगा। पहला जो बेस्ट तरीका है वो डीजल पंप के माध्यम से होता है। डीजल पंप में चार नंबर का एलंकी बोल्ट लगा होता है, उसे खोल लेते हैं और तीन स्प्रिंग वाल होता है उसमें। और जो फर्स्ट स्प्रिंग वाल है, इंजन को नचा के और डीजल पंप के बॉडी के लेवल कर लेते हैं। जैसे वो कर लेते हैं तो फिर ऊपर आ जाते हैं, टैपिट सेटिंग करते हैं। टैपिट सेटिंग करने का जो प्रोसेस हमने वीडियो में दिखाया वैसे करते हैं। बोल्ट को थोड़ा खोल के और इसमें फिलर गेज डाल के और उसको टाइट कर देते हैं हल्का, कि उसमें बहुत हल्का चाल रहे, ज़्यादा चाल नहीं रहे, और दोनों को इक्वल कर देते हैं। इस तरह अपना तीनों को मिला लेते हैं डीजल पंप के माध्यम से। और दूसरा जो तरीका हमने बताया वो बिल्कुल ही जैसे अनुभव, जो मैकेनिकल भाई अनुभव काम करते हो गया वो अनुभव के हिसाब से करेंगे। डीजल पंप को खोलने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हमने डीजल पंप को नहीं खोला, इंजन को घुमा के सिर्फ टैपिट को सेटिंग कर दिया। अभी कैसे मैं बताऊं कि इसमें जो हेड का टैपिंग जो वाल लगा है, अभी इंजन को मैंने नचाया घुमाया तो क्या हुआ, वो ऊपर के तरफ आ गया, स्प्रिंग वाल ऊपर के तरफ उठ गया। अब हमको ये अभी घुमा रहा हूँ, दोनों ऊपर के तरफ उठ गया, तो हमको मालूम चल गया कि इसका जो पिस्टन है वो ऊपर के तरफ आ गया, बिल्कुल ऊपर के तरफ आ गया। तो उसके हिसाब से हमने टैपिंग को सेटिंग कर लिया। अभी जो नया है वो डीजल पंप के माध्यम से ही सेटिंग करें, और जो अनुभव वाले हो गए हैं मैकेनिकल भाई वो ऐसे काम कर सकते हैं। टैपिट सेटिंग करने के बाद अब इस tractor की वॉइस को सुनते हैं कि बिल्कुल एक समान है कि नहीं, टैपिंग अच्छे से सेटिंग हुआ है कि नहीं।